नमस्कार, nishamadhulika.com में आपका स्वागत है। आज हम neer dosa बनाएंगे। neer dosa चावल को भिगोकर और इसको एकदम बारीक पीसकर बहुत ही पतले घोल से बनाया जाता है। बहुत ही लाजवाब डोसा बनता है। तो आइए neer dosa बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने 1 कप चावल ले लिए हैं। कच्चे चावल ले लेंगे जो खिचड़ी और खीर में यूज़ होते हैं। उनको अच्छे तरीके से साफ़ करके धो करके पानी में भिगो दिया है। ये चावल हमने पूरे 2 घंटे भिगो लिए हैं, यानी कि 2-3 घंटे भीगे हुए चावल ले लेंगे। और ये कच्चा ताज़ा नारियल है जिसके ऊपर से काला छिलका निकाल दिया और कद्दूकस करके ले लिया है। तो ये हमने 2-3 टेबल स्पून कद्दूकस किया हुआ नारियल ले लिया है। 2-3 टेबल स्पून तेल है, रिफाइंड तेल है, और आधा छोटी चम्मच नमक है या स्वादानुसार नमक ले लेंगे। neer dosa बनाने के लिए हम सबसे पहले चावल और नारियल को मिला करके बहुत ही बारीक पीस करके तैयार करेंगे। तो हम ये चावल पीस लेते हैं। चावलों में से एक्स्ट्रा पानी हम हटा देंगे और ये चावल हम जार में डाल देंगे और ये नारियल भी हम इसी में डाल देते हैं। दोनों को मिक्स करके पीसना है। अगर नारियल आप नहीं चाहें तो बिना नारियल के भी neer dosa बनते हैं, लेकिन नारियल से और अच्छा स्वाद आ जाता है और डोसे और ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। चावल में हमें थोड़ा सा पानी डालना होगा क्योंकि एकदम से सूखे चावल नहीं पीसेंगे और बहुत ज़्यादा भी पानी नहीं डालेंगे, नहीं तो हमारा बैटर बारीक नहीं होगा। तो हम इसे पीस लेते हैं। अभी हमारा जो बैटर है वो बिल्कुल बारीक नहीं हुआ है क्योंकि हमें चावल के दरदरे दाने दिखाई दे रहे हैं। हमें बैटर को ऐसा पीसना है कि चावल के दरदरे दाने बिल्कुल नहीं दिखाई दें, बैटर हमारा एकदम से चिकना हो जाए। ये एकदम बारीक चावल और नारियल को हमने पीस करके तैयार कर लिया है। बिल्कुल चावल के दाने एकदम दिखाई नहीं दे रहे हैं, चिकना बैटर बन गया है। ये बैटर हम प्याले में निकाल लेंगे।
और ये बैटर हमने बारीक पीस लिया। अब हम इसे पतला करेंगे क्योंकि neer dosa बहुत ही पतले बैटर से बनाया जाता है और बहुत बारीक पीसा है, ये तो आप देख सकते हैं। ये नमक भी हम बैटर में डाल देंगे, मिक्स करेंगे और बैटर को अच्छा पतला कर लेंगे। देखिए बिल्कुल एकदम पतला बैटर हमने बनाया है, पोरिंग कंसिस्टेंसी है। जिस तरीके से हम सूजी के डोसे बनाते हैं बिल्कुल ऐसा ही पतला बैटर उसके लिए तैयार करते हैं, उसी तरीके का हमने नीर डोसे के लिए भी एकदम पतला बैटर तैयार किया है। तो अब हम डोसे बनाएंगे और अभी हमने 1.5 कप यानी चावल के साथ पीसने से लेके अभी तक 1.5 कप पानी इसमें मिला लिया है। तवा गरम कर लेते हैं। डोसे सेकने के लिए हमने नॉन स्टिक तवा ले लिया है। इस पर हम थोड़ा सा तेल डालेंगे और तवे के ऊपर चारों ओर तेल को फैला लेंगे। नैपकिन पेपर से या फिर सूती कपड़े से इसे अच्छे तरीके से फैलाया जा सकता है। तवा अच्छा गरम है और गरम तवे पर अब हम डोसा फैलाएंगे। तो इसके लिए हम बैटर या तो बड़ा सा चमचा ले लें ताकि हमें बार बार चमचे से बैटर तवे पर नहीं डालना पड़ेगा, या फिर हम ये प्याली में 2-3 चमचे भर के बैटर ले लेते हैं और अब हम इसे तवे पर फैलाते हैं। तवा अच्छा गरम है। इस तरीके से हम बैटर को चारों ओर करते हुए पतला डोसा फैला देंगे। गैस हम मीडियम हाई रखेंगे डोसा सेकने के लिए। ये डोसा हमने फैला दिया और अब हम डोसे के चारों ओर थोड़ा सा तेल डालेंगे और डोसे को ऊपर से थोड़ा डार्क होने तक और नीचे से हल्का सा ब्राउन होने तक हम इसे सेकने देंगे। जब हमें लगेगा कि डोसा किनारे छोड़ने लगा है तब हम इसे फोल्ड करेंगे। ये हमारा डोसा किनारे छोड़ने लगा है और 2 मिनट में ये नीचे से सिक करके तैयार हो गया है। डोसे को हम फोल्ड कर लेते हैं। तो इस तरीके से इसको दूसरी साइड सेकने की भी आवश्यकता नहीं है क्योंकि डोसा बहुत पतला होता है, दोनों ओर सिका होता है अच्छा सा। अगर आप चाहें तो दूसरी ओर थोड़ा सा इसे सेक सकते हैं। तो ये डोसा हमने फोल्ड कर लिया है, इसे हम निकाल करके प्लेट में रख लेते हैं। और तवे को अब हम थोड़ा सा पोंछ लेंगे दूसरा डोसा डालने से पहले, और गैस भी थोड़ी सी हल्की कर लेंगे। और दूसरे डोसे को भी बिल्कुल इसी तरीके से हमें एकदम पतला फैलाना होगा। गैस वापस हम तेज कर देते हैं और थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और डोसे को वही 2-2.5 मिनट तक सिकने देते हैं। हमें खुद ही पता चल जाता है कि डोसा किनारों से निकलने लगा है, तब हम इसे फोल्ड कर देंगे। बैटर बाद में हमें लगता है कि थोड़ा सा गाढ़ा होता जा रहा है, क्योंकि नीचे बैठते जाते हैं ना चावल, तो हम थोड़ा पानी और डाल करके उसमें मिक्स कर सकते हैं। और ये डोसा हमारा सिक गया है, इसे भी हम फोल्ड कर देते हैं। गैस मंदी करेंगे और सारे डोसे इसी तरीके से हम सेक करके तैयार कर लेंगे। हमारे ये डोसे बनकर के तैयार हो गए हैं और इतने बैटर से 8 डोसे बनकर के तैयार हुए हैं। नीर डोसा बनकर के तैयार है। बहुत ही अच्छे एकदम सॉफ्ट नीर डोसा बने हैं और इन्हें बनाना बहुत आसान है, लेकिन थोड़ा सा ध्यान तो रखना ही होगा। जब आप बैटर बना रहे हैं तो सबसे बड़ी चीज़ जो ध्यान देने की है वो ये है कि बैटर एकदम बारीक बनना चाहिए, बिल्कुल चिकना बैटर बनना चाहिए, चावल के दाने उसमें बिल्कुल दिखाई नहीं देने चाहिए। इसके बाद पतला बैटर बनाना है, ये तो आपने देखा ही है। डोसा सेकते समय गरम तवे पर डोसा सेकने के लिए डालना है और 2 से 3 मिनट में ये डोसा सेक करके तैयार हो जाता है। फोल्ड कर देना है। तो बड़ी आसानी से ये डोसे बनाए जा सकते हैं। नीर डोसा को हम नारियल की चटनी, मूंगफली के दाने की चटनी या सांभर के साथ में सर्व कर सकते हैं। इन्हें आप सुबह नाश्ते में बनाइए, अपने टिफ़िन में ले जाइए और बच्चों के टिफ़िन में रख करके दीजिए। बच्चे अगर मीठा पसंद करते हैं तब आप कच्चा ताज़ा नारियल कद्दूकस करें और गुड़ का मिश्रण बना करके डोसा के साथ बच्चों को दीजिए। ये बहुत ही पौष्टिक नाश्ता होगा उनके लिए। तो आप ये नीर डोसा बनाइए, खाइए और अपने अनुभव nishamadhulika.com पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिए।